तो हेलो वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है पारस सिंह एंड आप देख रहे हैं ParasOfficial यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप सभी को पता है, कल सुबह साढ़े पांच बजे आने वाली है न्यू क्लासिक रेट। मुझे पता है हर बार की तरह बकवास क्लासिक रेट रहने वाली है, बट मेरे पास कितनी क्लासिक रेट पड़ी है आप देख सकते हो 113। एंड मेरे पास जो स्क्रैप है वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ कितने सारे हैं मेरे पास। यहाँ पर आप देखोगे 1900 के आसपास है। अगर मैं इसे कंबाइंड करता हूं तो 193 क्रेट्स यहां से बनेंगी, मतलब 300 के आसपास क्रेट मेरे पास है। तो आपको क्रेट ओपनिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए वो मैं कल सुबह ही बताऊंगा। कल सुबह सुबह आपको क्रेट ओपनिंग देखने को मिल जाएगी मेरे चैनल पे, तो एक्टिव रहना, वीडियो देख लेना, उसके बाद ही क्रेट ओपनिंग करना। अब क्रेट के अंदर क्या आने वाला है वो तो मुझे नहीं पता, बट कुछ लीक्स हैं जो कि कंफर्म लीक्स नहीं है, वो आपको मैं दिखा देता हूं। उसी में से कुछ ना कुछ आइटम्स आने वाली हैं। पिछले कुछ दिनों से काफी सारे कमेंट मेरे को ये भी आ रहे थे कि भाई जो पॉपुलैरिटी बैटल है वो क्यों नहीं आ रही, तो वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। पॉपुलैरिटी बैटल किस तरह की आने वाली है एंड क्यों नहीं आ रही वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। एंड इसके अलावा Mythic Forge में क्या आने वाला है वो भी काफी सारे बंदे कमेंट कर रहे थे, तो Mythic Forge की भी लीक्स आपको मैं दिखाऊंगा, Mythic Forge के अंदर क्या क्या आ सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर 5 की स्पिन कर देते हैं। 5 वाली स्पिन दिख गई, वैसे मैं करता नहीं हूँ बट देखते क्या मिलता है। चलो ठीक है, कुछ नहीं मिला। एंड इसके अलावा यहाँ पर मैं 10 वाली स्पिन भी कर ही लेता हूँ जो डेली करते हैं। उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ जो लीक्स हैं, जो कि कंफर्म लीक्स नहीं है बट लीक्स आई थी तो मैंने सोचा आपको मैं दिखा दूं, जो कि Mythic Forge की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या मिल गया, ये मिथिक है क्या? नहीं मिथिक तो नहीं है, मिनी वाला है। चलो कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं यहाँ पर, इसकी भी स्पिन मार ही लेते हैं, क्या पता यहीं पर कुछ मिल जाए। कुछ दे दो यार ढंग का। अबे यार चलो कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी मिल जाए तो मज़ा आ जाए। गाड़ी के पीछे काफ़ी दिनों से पड़ा हूँ बट गाड़ी मिलती नहीं है ना, मेन दिक्कत तो यही है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी नहीं दी तो एमके ही दे दो भाई, एमके की भी काफ़ी ज़रूरत है मेरे को। देखते हैं एमके देते हैं या न-, चलो जी पॉपुलैरिटी, चलो छोड़ो इसको इग्नोर करते हैं, चलते हैं लीक्स के ऊपर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपनी दूसरी आईडी ऑन कर चुका हूं। अब चलते हैं सबसे पहले पॉपुलैरिटी बैटल पे। तो पॉपुलैरिटी बैटल क्यों नहीं आई आपको यहीं से कंफर्म हो जाएगा। फोर बी फोर की पॉपुलैरिटी बैटल चल रही है पबजी के अंदर, एंड जो BGMI है वो अभी तक फोर बी फोर वाली पॉपुलैरिटी बैटल लेके नहीं आया है। तो BGMI वाले को थोड़ा टाइम लगेगा फोर बी फोर वाली पॉपुलैरिटी बैटल को लाने के लिए। अब इस पॉपुलैरिटी बैटल में फायदा क्या होता है, एक टीम बन के हमें खेलना पड़ता है। टीम हारेगी तो सब हारेंगे, टीम जीतेगी तो सब जीतेंगे, है ना। अब टीम में क्या सिस्टम होता है, अगर तो दो बंदे हारते हैं दो जीतते हैं तो टाई होगा मैच, जिसके पास ज्यादा पॉपुलैरिटी होगी उसके पास चला जाएगा वो वाला राउंड। अगर तो तीन बंदे जीतते हैं, एक बंदा हार भी जाता है टीम में, तो तीन बंदे जीतने की वजह से पूरी टीम जीतती है, मतलब चारों को पॉइंट मिलते हैं। तो ये सिस्टम होता है पॉपुलैरिटी बैटल में। एंड इसके राउंड्स भी कम होते हैं एंड पीके फाइव तक रहती है ये। अब ये वाली पॉपुलैरिटी बैटल पबजी के अंदर तो काफी टाइम से आ रही है, बट BGMI के अंदर अभी फोर बी फोर आना स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसा कि आप सभी को पता है, जो चीज पबजी के अंदर आती है वो BGMI के अंदर जरूर आती है, बट थोड़ा टाइम लगता है। तो इसीलिए पॉपुलैरिटी बैटल थोड़ी डिले हो रही है। मेरे हिसाब से फोर बी फोर वाली पॉपुलैरिटी बैटल आ सकती है पबजी के अंदर। एंड रिवॉर्ड आप देख सकते हो आपको पीके टू पे ही निक नेम मिल रहा है, जो कि काफी सारे बंदों को चाहिए था, मेरे पास खुद के पास नहीं है। एंड यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको जो प्लेयर कार्ड मिल रहा है, सोशल प्लेयर कार्ड, वो भी काफी प्यारा लग रहा है। एंड नॉर्मल चैट वाला भी काफी प्यारा लग रहा है। बाकी इसके अलावा मिथिक वाला प्लेयर कार्ड अगर आप देखना चाहते हो तो वो कुछ इस टाइप का रहने वाला है, ये भी काफी प्यारा लगा। बट जो लेजेंडरी वाला था वो ज्यादा बढ़िया था, क्योंकि यहाँ पर आपको जो बिल्डिंग दिख रही है वो आपको दिल्ली की याद दिला रही होगी। अब आप मेरे को कमेंट करके बताना, मुझे तो पता है कौन सी बिल्डिंग है ये एंड कौन सा यहाँ पर गेट बना हुआ है, तो एक बार आप कमेंट करके बताना आपको क्या लगता है कहाँ का गेट है ये, कौन सी सिटी का गेट है, मेरे को कमेंट करके बताना। बाकी ये भी देख के आपको मजा आ गया होगा। बाकी भाई ये देखो ड्रैगन वाला कितना सही लग रहा है भाई, ये ये कब आने वाला है, ये तो मैंने देखा ही नहीं, काफी प्यारा लग रहा है ये। चलो ठीक है, अब जो नेक्स्ट पॉपुलैरिटी बैटल है उसमें यही आइटम्स आने वाली है घुमा फिरा के। अब वन बी वन आती है या फोर बी फोर आती है ये मुझे कंफर्म नहीं है, बट जहां तक मुझे लगता है इतना टाइम ले रहे हैं तो फोर बी फोर दे सकते हैं। बाकी अगर BGMI वाले वन वर्सेस वन भी देते हैं पॉपुलैरिटी बैटल तो यही रिवॉर्ड्स रहने वाले हैं, इनको थोड़ा सा ऊपर नीचे करके दे देंगे। ठीक है, पॉपुलैरिटी बैटल का क्लियर हो गया। अब चलते हैं Mythic Forge पे, उसके बाद आते हैं क्लासिक क्रेट पे। तो Mythic Forge भी सेम टू सेम पबजी वाली रहने वाली है, बट पबजी के अंदर काफी सारी आइटम्स आ चुकी हैं। BGMI के अंदर इन्हीं में से कुछ आइटम्स आएंगी, बट सारी आइटम्स नहीं आने वाली, क्योंकि हर बार की तरह स्कैम करना तो BGMI वालों की आदत हो गई है। तो ये जो भी मिथिक आइटम्स आपको दिख रही है इनमें से दो आउटफिट्स आएंगी BGMI के अंदर नेक्स्ट Mythic Forge में। अभी कंफर्म नहीं है कौन कौन सी आउटफिट आने वाली है, बट इन्हीं में से कुछ ना कुछ आने वाली है। एंड इसके अलावा यहाँ पर देखो ग्लेशियर सेट आ चुका है BGMI के अंदर, इन्वेडर सेट भी आ चुका है एंड ये वाला सेट भी आ चुका है। ठीक है, बाकी इसके अलावा यहाँ पर ये वाला हेलमेट भी आ चुका है। एंड इसके अलावा यहाँ पर और क्या क्या आया है, और कुछ भी नहीं आया मेरे हिसाब से। पैन आया था, पैन ये रहा। तो यही सब आइटम्स अभी BGMI के अंदर आई हैं। अब जो आइटम आने वाली है वो कंफर्म तो नहीं है, बट इन्हीं में से कोई ना कोई आउटफिट आने वाली है। जहां तक मुझे लग रहा है ये वाली आउटफिट आएगी नेक्स्ट Mythic Forge के अंदर। अगर ये आती है तो मैं फटाफट से निकाल लूंगा, क्योंकि मेरे पास पड़े हैं काफी सारे मिथिक फ्रैगमेंट। इसके अलावा गन्स भी आने के चांस हैं, अपग्रेडेबल गन आ सकती है इनमें से कोई ना कोई। तो देखते हैं कौन सी गन आती है। बाकी अभी कंफर्म नहीं है, बट इनमें से ही कोई ना कोई अपग्रेडेबल गन आएगी। अगर तो भाई सबसे छोटी गन की बात की जाए तो ये स्कॉर्पियन की स्किन है, जो कि आपको तीन मिथिक एम्बलम में मिल जाएगी। एंड एक तरह से देखा जाए तो काफी सारे बंदे फ्री में ही निकाल लेंगे जिनके पास एजी करेंसी ज्यादा है। एंड अपग्रेड भी फ्री में ही कर लेंगे, क्योंकि मटेरियल भी रॉयल पास के अंदर से मिल जाते हैं। अगर तो ये आती है काफी सारे बंदे खुश होने वाले हैं, पिस्टल की स्किन है, अपग्रेड कर पाएंगे। मेरे पास पहले से है, मैक्स लेवल आप देख सकते हो कैसी लगती है, बहुत प्यारी लगती है। पांच हज़ार यूसी में मैंने ये निकाली थी एंड अब लोगों को फ्री में मिल रही है। भाई क्या जमाना आ गया है। अब इधर से बैक चलते हैं, चलते हैं क्लासिक क्रेट पे। अब क्लासिक क्रेट की बात की जाए तो क्लासिक क्रेट के अंदर आपको ये आइटम्स देखने को मिलेंगी जो कि आपको लेजेंडरी में दिख रही है, जैसे कि एसएलआर एंड बैकपैक की स्किन, हेलमेट की स्किन, UZI की स्किन। ये चीजें कंफर्म नहीं है, बट लीक्स के अंदर यही आई हैं अभी। BGMI वाले इसमें कुछ ना कुछ चेंज करके, कुछ ना कुछ आइटम्स एक्स्ट्रा ऐड करके एक क्लासिक क्रेट बना देंगे एंड उसी को दे देंगे BGMI के अंदर न्यू क्लासिक क्रेट बोल के। बाकी हर बार की तरह यही होता है, इस बार भी यही होगा। आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। सुबह साढ़े पाँच बजे क्रेट आने वाली है, मैं वीडियो आठ या नौ बजे तक अपलोड कर दूंगा, तो वीडियो का वेट करना, क्या क्या आइटम्स आती हैं, कैसी क्रेट आती है, क्रेट ओपनिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, वो सब कुछ मैं आपको कल बताऊंगा। तो वीडियो का वेट करना। बाकी इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।